Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, हो चुकी है प्यारी सी सुबह की शुरुआत। आज है चौदह अक्टूबर, दिन है सोमवार का और बिल्कुल सुबह सुबह का समय हो रहा है। तो सबसे पहले आ चुके हैं नए वाले रूम में, क्योंकि सुबह की साफ़ सफाई बहुत ही ज़रूरी है और काफ़ी टाइम लग जाता है सुबह की साफ़ सफाई करने में, जबकि बहुत ही थोड़ी थोड़ी ही जगह है। यहाँ पर भी बस थोड़े में ही झाड़ू लगाना होता है और घर में भी आप सभी ने देखा है बस थोड़ी ही जगह में झाड़ू लगाना रहता है और उसके अलावा और भी बहुत सारे काम हो जाते हैं सुबह सुबह। तो यहाँ पर थोड़ा सा रख लेते हैं शाम के टाइम में पानी, तो उसको भी लेकर चलेंगे। थोड़ा बहुत मैंने पिया था शाम के टाइम में और बाकी का बच गया था। और यहाँ पर आरोही भी सोकर जाग चुकी है, लेकिन अभी उठी नहीं है। हमें देख रही थी कि मम्मा क्या कर रही हैं, तो मैंने इसको बुला दिया था कि जल्दी से उठकर आओ, क्योंकि फिर देरी हो जाती है और आज स्कूल भी है और वैसे तो अभी तक तो छुट्टी ही थी। और यहाँ पर भी थोड़ी सी झाड़ू लगानी रहती है बाहर की साइड में, और जहाँ पर मोटरसाइकिल खड़ी रहती है वहाँ पर तो नहीं लग पाती है, वहाँ पर हम बाद में लगा देंगे जब दोबारा से लगाएंगे। और थोड़ा सा निकला है कूड़ा, तो अब अच्छे से झाड़ू लगाते हुए यहाँ पर बन रहा है, क्योंकि पहले तो बहुत ज़्यादा ज़मीन फूटी थी तो अच्छे से नहीं बन रहा था। और घर में भी मैंने झाड़ू लगा दी थी, अच्छे से साफ़ सफाई कर दी थी। उसके बाद में आ चुके हैं बगिया, तो बगिया को ज़रूर आते हैं, रोज़ आते हैं। तो सुबह के टाइम भी थोड़ा बहुत यहाँ पर टहल लेते हैं और शाम के टाइम में भी। वैसे तो बहुत सारे लोग वीडियो देखो और Instagram पर भी हम देखते हैं वीडियो कि बहुत सारे योगा वगैरह सभी लोग बताते हैं, लेकिन वो तो हम कुछ भी नहीं करते हैं सुबह के टाइम। बस थोड़ा सा आकर यहाँ पर टहल लेते हैं और अच्छा लगता है सुबह सुबह, थोड़ा सा ठंडा मौसम हो जाता है। अब तो कभी-कभी सुबह सुबह ठंडी भी लगने लगती है। आरोही तो रोज़ बोलती है कि मम्मा ठंड लग रही है, स्वेटर निकाल दो। तो अभी मैंने स्वेटर वगैरह निकाले नहीं है, लेकिन बहुत जल्द ही निकालने पड़ जाएंगे जब इस तरीके की ठंडी सुबह सुबह पड़ेगी। वैसे दिन में इतनी ज़्यादा ना तो गर्मी होती है ना तो ठंडा मौसम होता है, लेकिन सुबह सुबह हल्का सा ठंडा मौसम हो जाता है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। सुबह सुबह बगिया आए हैं, थोड़े थोड़े हल्के से बादल भी छाए हैं, अभी सूरज नहीं निकले हैं। और जो है ना कि थोड़े से जब बादल होते हैं तो थोड़ी सी देरी में ही धूप निकलती है। और यहाँ पर बुआ भी अपने काम कर रही हैं, जो भी गोबर कूड़े के काम होते हैं। सुबह सुबह यहाँ पर भी बहुत सारे काम हो जाते हैं। शाम का थोड़ा बहुत गोबर भी रहता है यहाँ पर, तो वो भी हटाना होता है। और घर में तो गोबर कूड़े के पीछे वाले घर के तो सारे काम हो चुके थे। और उसके बाद में आ चुके थे घर पर, फिर नहा चुके हैं, पूजा भी हो गई है। और अब छौंक देते हैं सब्जी। तो आज हम बनाएंगे घुइयाँ की सब्जी।
और कढ़ाई में ही बनाएंगे। और यहाँ पर सब्ज़ी छौंक देते हैं कढ़ाई में, थोड़ी ही है घुइयाँ, ज़्यादा नहीं है। और आज आलू की सब्ज़ी नहीं बनाई थी, वैसे तो बनाने वाले थे कि थोड़ी सी घुइयाँ की सब्ज़ी हो जाएगी और थोड़ी सी आलू की सब्ज़ी हो जाएगी, लेकिन फिर मैंने कहा चलो घुइयाँ की ही सब्ज़ी सिर्फ बना लेते हैं, बाद में दोपहरी में कुछ और बना लेंगे। अब तो दोपहरी में भी कुछ ना कुछ चीज़ें बन जाती हैं, जब गैस नहीं थी तब थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। वैसे तो अब गैस आ चुकी है तो आराम से दोपहरी में भी जब भी खाना कम पड़ जाता है तो बना लेते हैं, और जब सुबह बना लेते हैं तो अगर बच जाता है तो दोपहरी तक भी चल जाता है। और यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं मसाले, तो ज़्यादा इसमें मसाले मैंने नहीं डाले हैं क्योंकि कुछ लोग तो प्याज लहसुन भी नहीं डालते हैं, हम तो डाल देते हैं प्याज लहसुन भी। और अजवाइन से छौंका लगाया है, तो बस छौंक देते हैं सब्जी। रसा वाली ही बनाएंगे, सूखी नहीं बनाएंगे। तो थोड़ा सा पानी डाल देते हैं जितना हमको ज़रूरत है रसा, और ढक कर रख देंगे। उसके बाद में बाकी के काम कर लेंगे, थोड़े बहुत अभी और भी काम बाकी हैं। वैसे तो आज भी नहीं सुबह सुबह पानी आया था, लेकिन फिर भी मैंने नहा लिया है क्योंकि रोज़ रोज़ अच्छा नहीं लगता है सुबह जब नहाते नहीं हैं तो थोड़ा सा अजीब लगता है। दो दिन से दो दिन हो गए थे मैंने नहीं नहाया था सुबह सुबह, लेकिन आज मैंने सुबह सुबह नहा लिया था। और उसके बाद में मैंने थोड़ा सा पी लिया था दूध, जो कि शाम के टाइम में ही बचा कर रखते हैं, तो वहीं पर रख लेते हैं हम नए वाले रूम में ही, वहाँ पर थोड़ा सा सही रहता है और ऊपर टांग देते हैं तो हवा लगती रहती है। वैसे तो बहुत जल्दी से दूध ख़राब हो जाता है, कई बार दूध ख़राब भी हो गया था शाम का जो रखा था, तो रखना पड़ता है क्योंकि चाय में भी पड़ता है। तो मैं तो हम यही सोचते हैं कि चलो सारा दूध रख देते हैं, सुबह ही पिएंगे। और यहाँ पर हम लोग सेंकने लगे हैं रोटियाँ, तो रोटियाँ भी थोड़ी ही सेंकनी है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि अभी के लिए ही खाना बन रहा है, दोपहरी के लिए नहीं बनाया था। दोपहरी में पहले से ही हम लोगों ने सोच लिया था कि कुछ और बना लेंगे, तो अभी के लिए बस थोड़ा सा आटा लगा लिया था। और आप सभी दोस्तों को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आज आप सभी के प्यार और आशीर्वाद से हमारे ग्यारह हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं। आज हम बहुत ज़्यादा खुश हैं, आप सभी को बता नहीं सकते हैं। आप सभी का जितना भी हम धन्यवाद करें उतना कम है। आप सभी बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हो। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। तो यहाँ पर अभी हमारी थोड़ी सी रोटियाँ सेकनी बाकी हैं और उसके बाद में मैंने आग में डाल दिए थे थोड़े से आलू, क्योंकि ये जो भुने हुए आलू होते हैं बहुत ही अच्छे लगते हैं, एकदम से मीठे मीठे। और आज तो मैंने फिर बनाई थी धनिया वाली चटनी, हरी वाली चटनी, और उसके साथ में आलू खाए थे, बहुत ही टेस्टी लगे थे। वैसे तो नमक मिर्च के साथ में खा लेते हैं, लेकिन आज मैंने कहा धनिया की चटनी बनाते हैं और फिर खाते हैं। तो दोपहरी के समय में मैंने आलू खाए थे, बहुत ही अच्छे लगे थे। तो यहाँ पर इतने सारे आलू मैंने भून दिए हैं और रख दिए हैं, थोड़ी देर में खाएंगे। उससे पहले जो भी हमारे काम बाकी हैं वो कर लेते हैं। तो पहले तो साफ़ सफाई कर लेते हैं क्योंकि इतने टाइम झाड़ू लगानी होती है और फिर एक टाइम शाम के टाइम में भी अभी झाड़ू लगानी होगी जो कि चार बजे के टाइम। तो यहाँ पर बैठ गए हैं झाड़ू लगाने के लिए और हमारी कई दीदियों ने कमेंट किया है कि आप इस हालत में करवाचौथ का व्रत रखोगी, सही नहीं रहता है। तो सही कहा दीदी। और उन दीदियों ने यह भी कमेंट किया है कि हमारे यहाँ तो सभी लोग मना कर रहे हैं। तो दीदी हाँ, ये तो होता है कि हमारे यहाँ भी सभी लोग मना कर रहे हैं कि व्रत ना रखो इस हालत में, आ, तुमको भी दिक्कत होगी और बच्चे को भी दिक्कत होगी क्योंकि पूरा दिन भूखा रहना पड़ेगा। लेकिन फिर मैंने कहा देखते हैं, रख पाएंगे तो रख लेंगे, नहीं रख पाएंगे तो कोई नहीं। और आप सभी हमें राय देना कि रखना चाहिए या नहीं। वैसे तो सभी लोग रहते हैं क्योंकि हम ही नहीं अकेले हैं, बहुत सारी औरतें प्रेग्नेंट हैं, वो सभी औरतें रखती हैं। कुछ औरतों की तो अभी बहुत जल्द से ही डिलीवरी होने वाली है, वो लोग भी व्रत रखने वाले हैं। तो मैंने कहा चलो हम भी रख लेंगे क्योंकि छोड़ते हुए अच्छा नहीं लगता है। तो जी जो चीज़ें शुरू से चलती हुई आ रही हैं उनको हम लोग मान रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं तो अच्छा लगता है। अगर हम छोड़ देंगे फिर हमें ही अच्छा नहीं लगेगा। तो देखते हैं, वैसे तो आरोही के पापा भी मना कर रहे थे कि इस बार छोड़ दो, अगली बार से फिर से रख, रख लेना। लेकिन फिर सभी लोग यह भी बोलते हैं कि छोड़कर फिर व्रत रखा नहीं जाता है। तो इसी वजह से हमने तैयारी तो वैसे सारी कर ली है, लेकिन देखते हैं कि कैसे रख पाते हैं व्रत, कैसे नहीं। और यहाँ पर मैंने कर दी है साफ़ सफाई, उसके बाद में कर देते हैं Chulhe ki Putai. और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है, वो हैं दीदी गोलू सिंह, तो उन्होंने कमेंट किया है कि अब अब की बार पीछे वाले घर की दीवारों पर भी Chuna se putai करना। तो जी दीदी ज़रूर, उन्होंने रिक्वेस्ट की है। तो दीदी हो सकता है कि कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं क्योंकि आगे पीछे कर देंगे, अभी इतनी जल्दी से नहीं कर पाएंगे। और अभी घर में भी बहुत सारे काम हैं साफ़ सफाई के, तो इन दिनों में जो है ना कि जब भी त्यौहार आते हैं तो सभी के यहाँ बहुत ज़्यादा काम हो जाते हैं, चाहे हम गांव में हों या फिर शहर में हों, बहुत सारे काम होते हैं, सबसे ज़्यादा साफ़ सफाई के। और साफ़ सफाई मैंने कर दी है, Chulhe ki Putai कर दी है। उसके बाद में बैठ गए हैं आलू खाने के लिए। तो मैंने कहा अब आलू भी खा लेते हैं, नहीं तो ठंडे हो जाएंगे। और चटनी हम पीस कर लाए हैं हरा धनिया और हरी मिर्च की। और यहाँ पर आरोही फ़ोन में लगी थी तो मैंने कहा चलो आलू खाओ। और आरोही तो चटनी के साथ में नहीं खाती है, ये तो रूखे खाती है। और हमें खाने थे चटनी के साथ में। चटनी के साथ में बहुत ही आज अच्छे आलू लगे, बहुत ही टेस्टी लगे। और ज़्यादातर हम यही चीज़ें खाते रहते हैं जो सूखी रूखी चीज़ें होती हैं। जबकि आरोही के पापा बोलने भी लगते हैं कभी-कभी कि तुम्हारे लिए तो जो है ना कि सूखी रूखी रोटी ही चाहिए। और ज़्यादातर हमें जो पसंद आती है वही चीज़ें खा खाते हैं इन दिनों में। और यही चीज़ें हमें पसंद आती हैं। चटनी हो और रोटी हो खा लेंगे, थोड़ा सा घी वगैरह लगा हो तो और भी टेस्टी लगती है। वैसे तो चटनी रोटी भी हम खा लेते हैं।
तो यहाँ पर दोपहरी के समय में मैंने आलू खा लिए थे और उसके बाद में चल दिए हैं बगिया के लिए पानी लेने के लिए। तो आरोही को मैंने साथ में ले लिया है, आरोही लेकर चल रही है डब्बा पानी वाला, तो अभी हम भर कर लाएंगे पानी। और यहाँ पर मैंने आकर देखा कि सभी लोग बैठे हुए हैं, बुआ भी बैठी हैं और ननद जी तो यहाँ पर अड्डे की कढ़ाई ही करती हैं, लेकिन बुआ भी बैठी थी, दीदी, बड़ी अम्मा, सभी लोग यहीं पर बैठे हुए थे। तो बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आकर हमें। तो थोड़ी देर के लिए फिर हम भी रुक गए थे, मैंने कहा यहाँ पर रुक जाते हैं, थोड़ी बहुत देर के लिए बातें आतें कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये लोग कर रहे हैं अड्डे की कढ़ाई। अब की बार ये कोटी का पीस लगा है, जो कि ब्लाउज भी इसे बोल सकते हैं, तो ये लोग बोलते हैं कोटी, तो इसी वजह से हम भी कोटी ही बोलते हैं। थोड़ा थोड़ी हल्की कढ़ाई है, ज़्यादा नहीं कढ़ाई है। और उसके बाद में आरोही घर आकर लगाने लगी है झाड़ू। इसको ये झाड़ू लगाने का काम बहुत अच्छा लगता है। और हमसे बोल रही थी कि मम्मा उधर भी दिखा दो कि मैंने कैसी झाड़ू लगाई है, तो मैंने कहा बहुत अच्छी झाड़ू लगाई है, वहाँ पर कूड़ा इकट्ठा कर दो चल के, उसके बाद में टीपे में भर देंगे। और फिर आ चुकी थी टंकी, आज टंकी का पानी आ चुका है, तो बहुत ही खुशी हो रही थी। मैंने कहा बर्तन जो रखे हैं उनको भर लेते हैं। तो ये वाली जो बाल्टी है इसमें सुबह के टाइम मैंने पानी रखवाया था आरोही के पापा से, तो ये वाली बाल्टी भी खाली कर लेते हैं। और अब टंकी वाला पानी रख लेंगे इसमें भरकर, क्योंकि टंकी का पानी ज़्यादा अच्छा होता है, गहराई से आता है। ये वाला पानी था बाहर वाले नल का, तो ये वाला पानी मैंने बाल्टी में कर दिया। फैलाएंगे नहीं, बर्तन धुल लेंगे। और जितना पानी ज़रूरत होता है उतना ही हम लोग लेते हैं, बाकी का बंद कर देते हैं, क्योंकि पानी जब नहीं आता है तब पानी की कीमत पता चलती है कि कितना ज़्यादा कीमती पानी है। तो यहाँ पर धुल देते हैं बर्तन, दोपहरी के पड़े हैं जो कि खाना सभी ने खाया था। और आज दोपहरी में बनी थी शायद दलिया बनी थी, तो वही बर्तन थोड़े बहुत पड़े हैं। दलिया सभी लोगों ने उसमें थाली में खाई थी, ठंडी होने के लिए रख दी थी, तो इसी वजह से जल्दी जब भी होती है तो सभी लोग थाली में खा लेते हैं पलट कर, तो जल्दी हो जाती है, ठंडी हो जाती है जल्दी से। तो थोड़े बहुत बर्तन जो भी हल्के फुल्के हैं इनको धुल कर रख देते हैं। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया था जो कल के वाले ब्लॉग ब्लॉग को लेकर कि कल मैंने वहाँ पर सफाई की थी तो नीचे आरोही को मैंने घुसा दिया था तखत के नीचे। तो उन दीदी ने कमेंट किया है कि एक डंडे में पोंछा बांध लिया करो तो अच्छे से पोंछा भी लग जाएगा और सफाई भी हो जाएगी। और महावर डिज़ाइन आप सभी ने बहुत ही प्यारी बताई, हमें बहुत अच्छा लगा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है, वो दीदी बोल रही थी कि आपके पैरों की महावर बहुत अच्छी लग रही है और आपका नेचर भी हमें बहुत अच्छा लगता है और आप आ, और सबसे अच्छी बात यह है कि आप कमेंटों के जवाब देती हो, जो भी कोई भी कमेंट करता है बहुत ही अच्छे से जवाब देती हो और कोई अगर गलत कमेंट करता है या आपके बारे में गलत बोलता है फिर भी आप गलत नहीं उसको बोलती हो। तो ये तो बात है दीदी, क्योंकि जो अगर हमें एक दो बातें अगर बोल भी रहा है, कोई ज़रूरी नहीं उसका हमें बदला लेना चाहिए। हो सकता है कि वो इंसान इसलिए बोल रहा हो कि जैसे है ना कि कोई इस तरीके का भी होता है कि इसके बारे में गलत बोल कर देखें तो देखें ये क्या कहेगा। तो हम कुछ किसी की बात का बुरा नहीं मानते हैं और सभी के साथ में अपने घर पर मिलजुल कर रहते हैं और चाहे कोई बाहर का हो या फिर घर का हो, किसी को भी गलत नहीं बोलते हैं। और गलत बोलने वाले वो तो बोलकर चले ही जाते हैं, थोड़ा सा ख़राब तो लगता है अंदर से, लेकिन ये नहीं है कि जैसा उसने बोला है वैसा ही उसके लिए बोल दें। और इधर आप सभी से हम मिले हैं शाम के टाइम में, तो आज आरोही के पापा लेकर आए हैं ये दूसरा वाला चूना, जो कि ये है जो है ना कि वैसा वाला खड़ा चूना।
और पानी डालो।
और वो एक बार ये लेकर आए थे अभी बीच में, वो पिसा हुआ चूना लेकर आए थे, तो वो बुझा हुआ होता है, ये बुझाने वाला होता है।
अब ये सोख लेगी तो
तो मैंने कहा ये वाला चूना अभी से भिगो दो शाम के टाइम में ही और सुबह के लिए तैयार हो जाएगा।
गरम होने लगा तसला।
अभी पुताई तो नहीं करेंगे, लेकिन शाम के टाइम में इन्होंने ये भिगो दिया था। तो आप सभी को दिखाते हैं कि किस तरीके से ये चूना काम करता है जब इसको हम भिगोते हैं पानी में। तो ये कुछ इस तरीके का हो गया है और तसला एकदम से गर्म हो गया है, क्योंकि जितना ही ये फैलेगा चूना, मतलब घुलेगा, उतना ही ज़्यादा ये गर्म हो जाएगा तसला। और यहाँ पर हम बैठे हुए थे कुर्सी पर आराम से, <laughs> मैंने कहा देखते हैं कि किस तरीके से ये क्रिया अपनी करता है। तो पानी में ही जाकर ये क्रिया करता है। तो इसी वजह से हम जब भी इन, इनसे चूना मंगाते हैं तो हम कहते हैं डेला वाला लाना। डेला वाला ये चूना बढ़िया होता है और जो पिसा हुआ चूना होता है वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। तो यहाँ पर इसने क्रिया करनी अपनी शुरू कर दी है। देखो कितनी देर तेज़ तेज़ फदक रहा है, जैसे लग रहा है कि आग पर रख, लगभग दस मिनट लग गए थे इसको चूने को बनने में।
का हो तसला।
और आशा करते हैं दोस्तों आज का ब्लॉग आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आप सभी को हमारे ब्लॉग पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक कर दिया करें और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। कल फिर मिलेंगे एक अच्छे से ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।